नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india, मैं हूं जयंत श्रीवास्तव। एक बार फिर रंदा कार्यक्रम के साथ हाजिर हुए हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं ज्ञान प्रकाश सिंह प्रतीक जी, वरिष्ठ पत्रकार हैं। और इस बार जो है रंदा में किन समसामयिक घटनाओं के आधारित बिंदु पर वो व्यंग करेंगे करने वाले हैं।
रंदा हर विषय पर अपनी टिप्पणी करता है।
सीतापुर नगर की सबसे पुरानी तरीनपुर रामलीला में हुआ 35 फुटी रावण का दहन।
रावण बहुत ही बेशर्म रहा होगा, जो युगों पूर्व मरने व जलने के बाद भी हर दशहरा को अपना कद बढ़ाकर फिर से मरने व जलने के लिए टनाटन तैयार हो जाता है। ग्रंथ कहते हैं कि राम अच्छाई व सत्य के प्रतीक हैं, तो रावण बुराइयों का बंडल और असत्य का प्रतीक है। रावणी प्रवृत्ति वालों की संख्या निरंतर बढ़ रही है और राम रूपी प्रवृत्ति वालों की संख्या निरंतर घट रही है। तभी तो किसी ने कहा भी है, घर घर में रावण पलते हैं, इतने राम कहाँ से लाऊं। लगता है रावण रूप में जनता भी काफ़ी प्रभावित है। रामानंद कर रामायण सीरियल में राम बने अरुण गोविल इलाहाबाद से लोकसभा का चुनाव हार गए थे। वहीं रावण बने अरविंद त्रिवेदी, सीता बनी दीपिका चिखलिया चुनाव जीतकर संसद में पाँच साल तक भौकाल काटती रही।
अगला दूसरा बिंदु है, दशहरे पर सरकार ने महंगे दामों पर खरीद कर दी बिजली।
रंदा को लगता है कि रावण ने सरकार के सामने जरूर शर्त रखी होगी कि हम बिना बिजली के अंधेरे में न तो मरेंगे और न ही जलेंगे। भगवान श्री राम चाहे हमारे इक्कीस बाण मारें और चाहे इक्यावन, हमारे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। या फिर सरकार में बैठे लोग ये सोचकर बिजली का भरपूर प्रबंध दशहरे में कर लिया कि कहीं ये रावण अंधेरे का फायदा उठाकर बिना मरे व जले रफू चक्कर न हो जाए। जब मनुष्य रूप में रहने वाले विजय माल्या व नीरव मोदी रफू चक्कर होने पर भी अभी तक विदेश से देश में वापस नहीं लाए जा सके, तो फिर ये श्रीलंकाई विदेशी रावण दशहरे में कहाँ से ढूंढ कर ला पाएंगे मारने व जलाने के लिए।
अगली खबर है, भाजपा नेता और जिला पंचायत सदस्य शिव कुमार गुप्ता की होर्डिंग बनी चर्चा का विषय। सदस्य पद की जगह लिखवाया अपने नाम के साथ जिला पंचायत अध्यक्ष। इस पर रंदा की क्या टिप्पणी है?
राज मोहम्मदा तेरी बकरी ले चाहे भेड़ी, घर की बहू श्रद्धा सागर जिला पंचायत अध्यक्ष पद पर चुनी गई।
पर यह पद उनके ससुर देवता अपने साथ चिपकाए घूम रहे हैं। लोग कहते हैं, पैसा व रुतबा ही तो पद क्या बहुत कुछ छिपाने पर छिप जाता है। इन होर्डिंग में देश व प्रदेश के बड़े नेताओं के साथ साथ स्थानीय नेताओं के मुस्कुराते हुए फोटो भी चस्पा हैं। लोगों में चर्चा है कि शिव कुमार जी सीतापुर से भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे। रंदा उनकी महत्वाकांक्षा को देखकर ये मानने को मजबूर है कि अगर वो चुनाव जीते तो विधायक की जगह अपने होर्डिंग में मुख्यमंत्री से नीचे का पद लिखवाने में अपमा, अपना अपमान ही समझेंगे। बेचारी श्रद्धा सागर उसी तरह अपने ससुर से पद को लेकर कुछ नहीं कह सकती, जैसे प्रधान पद पर महिला के निर्वाचित होने के बाद उसका पति कहलाने लगता है। निर्वाचित महिला चूल्हे चौके तक सीमित रह जाती है और प्रधानी का मालपुआ उनके पति देवता उड़ाते हैं। ऐसी निर्वाचित महिला प्रधानों की पीड़ा लोक कवि फारूक सरल ने कुछ इस तरह बयां की है। छुटको बोली बड़कों से सुन लो जिया, प्रधानी हमारे मजा मारे पिया।
अगली खबर है, आतंकी हिंसा पर गृह मंत्री अमित शाह ने पाकिस्तान को चेताया कि खुला है सर्जिकल स्ट्राइक का विकल्प।
पाक आतंकियों के विरुद्ध सर्जिकल स्ट्राइक कराने की जहमत उठाने की जरूरत नहीं मोटा भाई। आप सिर्फ भारत के करोड़ों शिक्षित बेरोजगारों से उसी तरह अपील कर दें जैसे उन्हें रोजी रोटी के लिए पकौड़े तलने व बेचने की बात कही थी। गृह मंत्री जी, राजनीति और पकौड़े तलने में वैसे डिग्री व क्वालिफिकेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। शिक्षित बेरोजगारों के घर पड़े सर्टिफिकेट वैसे चूहे कुतर रहे हैं। आपके अपील पर करोड़ों शिक्षित बेरोजगार अपने शिक्षा सर्टिफिकेट पाकिस्तान की सीमा में घुसकर एक साथ जला देंगे तो आतंकी ही नहीं पूरा पाकिस्तान खाक हो जाएगा। अगर 2019 की तरह 2022 में भी होने वाले पांच राज्यों के चुनाव में लाभ लेना चाहें तो फिर सर्जिकल स्ट्राइक का ही विचार अच्छा होगा। रंदा का सुझाव है कि सर्जिकल स्ट्राइक छोटे मोटे आतंकियों तक ही न सीमित रहे, आतंक के आका हाफिज सईद जैसे रक्त बीज को जहन्नुम की सैर कराने वाली साबित हो।
अगला बिंदु है, प्रधानमंत्री ने कहा पूर्व सरकारों में विकास कार्यों की रफ्तार सुस्त रही, इस पर रंदा की क्या टिप्पणी?
ठीक फरमाते हैं पीएम साहब, रंदा भी आपकी बात से इत्तेफाक रखता है। अगर पूर्ववर्ती सरकारों की विकास ही क्यों हर मामले में रफ्तार सुस्त न होती तो उन सरकारों में बैठे लोग देश में न बैठे रहते और आपकी तरह विदेशों में घुमा करते, ट्रंप जैसे लोगों का चुनावी प्रचार करते। जब सत्तर साल में पिछली सरकारें सरकारी संपत्तियाँ तक नहीं बेच पाई, एयरपोर्ट, रेलवे जैसे विभागों को ठिकाने नहीं लगा पाई, वो अपने आप ने चुटकी बजाते हुए सात साल में ही कर दिखाया। पिछली सरकारें इतनी सुस्त थी कि डीजल, पेट्रोल, गैस, खाद, तेल के दामों में विकास नहीं कर पाए, आपने कर दिखाया। उन सुस्त सरकारों ने आईआईएम, आईआईटी, एम्स जैसे संस्थान बनवाए तो आपने उनके मुकाबले गांव-गांव, घर-घर शौचालय बनवाए। जब से शौचालय बना है तब से रंदा उसमें कंडा लकड़ी रखने में व्यस्त है।
अगली खबर है, चुनावी मौसम आने पर नेता कर रहे जनता से बड़े बड़े वादे, इस पर रंदा की क्या टिप्पणी?
रंदा का मानना है चुनावी वादे निभाने के लिए नहीं, वोटर को अपने जाल में फंसाने के लिए होते हैं। चुनावी मौसम में चुनावबाज नेता कहीं सड़क बनवाने तो कहीं पेंशन दिलाने का वादा करते हैं और जब चुनाव जीत जाते हैं तो किए गए वादे भूल जाते हैं। जब जनता उनके द्वारा किए गए चुनावी वादों को याद दिलाते हैं तो वो किसी कवि की ये पंक्तियाँ साकार करने लगते हैं। सड़क पक्की करा दूंगा कहा होगा, तुम्हें पेंशन दिला दूंगा कहा होगा, नशे की बात मत कुछ पूछो यारों, इलेक्शन के नशे में था कहा होगा।
अगली खबर है, जनचर्चा विधायक निवास का सुख स्वर्ग के सुख से भी बढ़कर है, रंदा से इस कार्यक्रम पर क्या विचार है?
रंदा इस पर अपने विचार की जगह मरहूम कवि एवं शायर रहे अदम गोंडवी की चार पंक्तियाँ आपके दिलो दिमाग में प्रवेश कराने का काम कर रहा है। पराए बाप की कसम, आप स्वयं जान जाएंगे कि विधायक निवास में ऐसो आराम की जिंदगी आखिर होती कैसी है। काजू भुने प्लेट में, बिस्की गिलास में, उतरा है रामराज विधायक निवास में। कल तलक पुलिस थी जिस लड़की के तलाश में, आज कहीं जाके मिली विधायक निवास में।
अगली खबर है, थाना थानगांव क्षेत्र में किशोरी को सांप ने काटा, हालत गंभीर, इस पर टिप्पणी रंदा की क्या है?
कहो किशोरी के स्थान पर किसी नेता को सांप ने नहीं काटा, नहीं तो बेचारा सांप ही गंभीर हो जाता या फिर दुनिया को अलविदा कहते हुए परलोक सुधार जाता। अगर ऐसा न होता तो किसी कवि को ये लिखने की जरूरत ही नहीं पड़ती। सांप ने एक नेता को डसा, सांप ने एक नेता को डसा, नेता को कुछ नहीं हुआ, बेचारा सांप चल बसा। परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना है कि सर्पदंशित किशोरी स्वस्थ रहे और वो सांप भी टनाटन मस्त रहे।
अगली खबर है, रंदा क्या बात है कि पुलिस, पत्रकार और नेता सब जब तक जीवित रहते हैं तब तक वह आलोचना से घिरे रहते हैं और उनके मरने के बाद लोग उन्हें महापुरुष की श्रेणी में लाकर उनके शान में कसीदे पढ़ते हैं।
ये बात हमसे नहीं, वरिष्ठ पत्रकार भाई सतीश शर्मा से पूछो, क्योंकि उन्होंने इस पर अच्छा शोध तब से करना शुरू किया जब उन्होंने कई रचनाओं के बाद कुत्ता पुराण लिखी थी। वे पुराण लिखते लिखते कुत्ते की घ्राण शक्ति भाई सतीश की नासिका में प्रवेश कर गई। फिर क्या था, वो किसी के मरने की सूचना पर शोक व्यक्त करने के बहाने मरने वाले के घर पहुंच जाते और उसे ऊपर से नीचे तक सूंघ लेते। जब अनेकों लोगों के पार्थिव शरीर को सूंघ लिए, तब वो इस निष्कर्ष पर पहुंचते हुए एक काव्य पंक्तियां लिख मारी। नेता, पुलिस और पत्रकार की जात जीते जी तो गंधाती है, मरने के बाद उसमें बदबू नहीं आती।
अगली खबर है, कंडे पर मक्खन लगाकर अधिकारियों और नेताओं को कौन खुश कर कर माल काटता है, इस पर रंदा की क्या टिप्पणी है?
रंदा का मानना है ऐसा तो कोई चमचा ही कर सकता है, क्योंकि चमचे में ही मक्खन पर कंडे लगाने की कला होती है, चाहे वो अधिकारी का चमचा हो या फिर नेताओं का। हर काल में चमचा अपना जलवा बिखेरते रहे हैं, चाहे राजतंत्र रहा हो या लोकतंत्र। अगर ऐसा न होता तो हमारे मरहूम कवि मित्र मंगल सिंह मंगल को चमचों के सम्मान में ये क्यों लिखना पड़ता, बटुआ बटुइन की घट गई दर, चमचन की अबहू वहाई कदर। इसी प्रकार चमचा के जलवा का वर्णन किसी कवि ने कुछ इस तरह किया है। यदि साहब हों सुर्ख सरीखे, सूरजमुखी बन जाता चमचा, रह जाते सब लोग टापते, केबिन में घुस जाता चमचा।
अभी आपने देखा कि रंदा में कवि जो पत्रकार, वरिष्ठ पत्रकार थे ज्ञान प्रकाश सिंह प्रतीक ने किस तरीके से अपनी व्यंग्यात्मक टिप्पणी की। आप हमें यहीं पर विराम दीजिए, अगले प्रोग्राम में हम फिर हाजिर होंगे। नमस्कार।